सो अभी कुछ टाइम पहले नेटफ्लिक्स पर एक सीरीज़ रिलीज़ हुई है, इसका नाम है the fall of the house of usher और ये सीरीज़ सच में बहुत ही कमाल की है। मतलब बोल सकते हो कि इस साल की one of the best series है। पर्सनली मुझे काफ़ी पसंद आई। सो इस वीडियो में मैं इस सीरीज़ को डिटेल में एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ। So let start and welcome to SerizVerse. So series start होती है अपने को एक फ्यूनरल का सीन दिखाते हुए और यहाँ पर अपने को रॉड्रिक अशर को दिखाते हैं, जो अशर फैमिली का हेड होता है। रॉड्रिक के टोटल छः बच्चे होते हैं, जिनमें से तीन का आज फ्यूनरल होता है और इनके नाम होते हैं टेमरलिन अशर, फ्रेडरिक अशर और विक्टोरिन अशर। और बाकी के तीन बच्चों की मौत पिछले हफ्ते हो गई थी और उनके नाम थे कमील अशर, लियो अशर और पेरी अशर। और इन सब की मौत किसी न किसी एक्सीडेंट की वजह से हुई थी। बट रॉड्रिक को लगता है कि कहीं ना कहीं ये सब उसकी वजह से हुआ है। और यहाँ पर रॉड्रिक को एक मिस्टीरियस औरत दिखाई देती है जिसने एक रेवन मास्क पहना हुआ होता है और इसका नाम होता है वरना। खैर, तो इसके बाद अपने को डुपिन को दिखाते हैं जो एक लॉयर होता है और असर फैमिली के पीछे हाथ धोकर पड़ा होता है, क्योंकि असर फैमिली फॉर्चुनाटो नाम की एक फार्मास्यूटिकल कंपनी ओन करती है। और डुपिन का मानना होता है कि असर फैमिली काफ़ी सारे इलीगल काम करती है जिसकी वजह से लाखों लोगों की जान जा चुकी है, बट वो लोग किसी न किसी तरीके से हर बार बच जाते हैं। खैर, तो डुपिन को पता चलता है कि रॉड्रिक असर उससे मिलना चाहता है, जिसके बाद डुपिन रॉड्रिक से मिलने उसके पुराने घर में पहुंचता है जो रॉड्रिक के बचपन का घर होता है। और यहाँ पर रॉड्रिक की बहन मेडलिन भी मौजूद होती है, पर वो बेसमेंट में कुछ काम कर रही होती है। रॉड्रिक ने यहाँ डुपिन को बुलाया होता है ताकि वो उसके सामने अपना कन्फेशन कर सके। सो डुपिन अपना रिकॉर्डर ऑन करके रॉड्रिक की बातें रिकॉर्ड करना स्टार्ट कर देता है, जिसके बाद अपने को 1953 का सीन दिखाते हैं। यहाँ पर अपने को एलिजा असर को दिखाते हैं जो रॉड्रिक और मेडलिन की मदर होती है और एलिजा फॉर्चुनाटो कंपनी के मालिक विलियम लॉन्गफेलो की सेक्रेटरी होती है। विलियम पहले से शादीशुदा होता है, बट उसका अफेयर एलिजा के साथ चल रहा होता है और मेडलिन और रॉड्रिक विलियम के ही बच्चे होते हैं, बट उसने ये बात दुनिया से छिपा कर रखी होती है। जिसके बाद अपने को 1962 का सीन दिखाते हैं जहाँ एलिजा को कार्डिसिल नाम की एक दिमाग की बीमारी हो जाती है जो धीरे धीरे उसकी जान ले रही थी। रॉड्रिक और मेडलिन एलिजा को डॉक्टर के पास चलने के लिए बोलते हैं, बट एलिजा का मानना होता है कि उसे डॉक्टर की ज़रूरत नहीं है और गॉड सब ठीक कर देगा। सो रॉड्रिक और मेडलिन विलियम के पास पहुंचते हैं ताकि वो एलिजा को समझा बुझाकर डॉक्टर के पास ले जाए, पर विलियम इन दोनों की बेइज्जती कर इन्हें वहां से निकाल देता है। और जब रॉड्रिक और मेडलिन अपने घर पर पहुंचते हैं तब तक एलिजा की मौत हो चुकी होती है और एलिजा की आखिरी इच्छा थी कि उसकी ऑटोप्सी ना हो। सो रॉड्रिक और मेडलिन अपनी मॉम की आखिरी इच्छा पूरी करने के लिए उनकी बॉडी को यार्ड में दफना देते हैं। बट रात में रॉड्रिक देखता है कि उसकी माँ की कब्र खुदी हुई है और जब ये दोनों उसे चेक करते हैं तो वहाँ इनकी मॉम की बॉडी नहीं होती। और फिर जब ये लोग घर के अंदर आते हैं तो वहाँ एलिजा खड़ी होती है। तभी एलिजा रॉड्रिक पर हमला करती है और रॉड्रिक अपनी मॉम से सॉरी बोलता है, जिसके बाद एलिजा विलियम के घर पर पहुंचती है और उसका गला दबाकर उसे मार देती है। Now present में रॉड्रिक डुपिन को बताता है कि कंपनी को टेक ओवर करते ही उसने ये सारी चीज़ें छिपा ली थी ताकि उसकी फैमिली का नाम खराब ना हो। रॉड्रिक बताता है कि उसके छह बच्चे थे और वो पांच अलग अलग औरतों से थे। यहाँ पर एक नोटिस करने वाली बात ये होती है कि इस पूरे सीन में लेनोर अपने ग्रैंडपा को मैसेज कर रही होती है पर रॉड्रिक उसका आंसर नहीं करता और रॉड्रिक को यहाँ पर बीच बीच में उसके बच्चों और मदर की आत्मा भी दिखाई देती है। खैर, तो इसके बाद रॉड्रिक दो हफ्ते पहले की कहानी सुनाता है, जहाँ डोपिन कोर्ट को ये बताने की कोशिश करता है कि पिछले पचास सालों में अशर फैमिली की वजह से करोड़ों लोगों की जान गई है और ये सब लिगाडोन नाम की एक दवा की वजह से हुई है जिसे फॉर्चुनाटो कंपनी बनाती है। बट हर बार अशर फैमिली किसी न किसी वजह से बच जाती है, बट इस बार उनकी फैमिली का ही एक मेंबर है जो सब कुछ बताने को तैयार हो गया है। ना रॉड्रिक इस बात से काफ़ी परेशान हो जाता है और फिर अपनी एक फैमिली मीटिंग बुलाता है, जहां वो अनाउंस करता है कि जो भी उसकी फैमिली को धोखा देने वाले को ढूंढेगा वो उसे पचास मिलियन डॉलर देगा। और मैडलिन बोलती है कि जो भी धोखेबाज होगा वो उसे मरवा देगी। Now present में रॉड्रिक डुपिन को बोलता है कि अपने बच्चों की मौत का जिम्मेदार वो खुद है और उसके साथ साथ एक औरत भी। जिसके बाद अपने को नाइनटीन सेवेंटी नाइन के न्यू ईयर ईव वाले दिन को दिखाते हैं, जहां पर एक बार के अंदर रॉड्रिक और मैडलिन आते हैं, जहां इनकी मुलाकात वरना से होती है जो एक बार टेंडर होती है। और वरना इन दोनों को बोलती है कि आज उन दोनों की ज़िंदगी बदलने वाली है। आगे अपने को दिखाते हैं कि नाइनटीन सेवेंटी नाइन में रॉड्रिक रूफस से मिलने आता है जो फॉर्चुनाटो कंपनी का मालिक होता है, और रॉड्रिक रूफस को लिगाडॉन के बारे में बताता है कि ये कोई भी दर्द को आसानी से ठीक कर सकता है, जिसे एक दूसरी फार्मा कंपनी ने बनाया था। रूफस रॉड्रिक को बोलता है कि वो इस आइडिया के बारे में सोचेगा, बट कुछ टाइम बाद रॉड्रिक को पता चलता है कि रूफस ने उसका आइडिया चोरी किया है और उसने वो कंपनी खरीद ली है जिसने लिगाडॉन बनाया था। सो रॉड्रिक जाकर रूफस को बोलता है कि उसने उसका आइडिया चोरी किया है, बट रूफस रॉड्रिक को एक पाँच सौ डॉलर का चेक और एक प्रमोशन दे देता है। और अब क्योंकि रॉड्रिक को रूफस के करीब आना होता है ताकि फ्यूचर में वो लोग इस कंपनी को हड़प सके, इसलिए रॉड्रिक इस ऑफर को एक्सेप्ट कर लेता है। बट कुछ दिन बाद रॉड्रिक को पता चलता है कि लिगाडॉन की वजह से लोगों की मौत हो रही है और इसे छिपाने के लिए फॉर्चुनाटो कंपनी बॉडी चोरी कर रही है और कंपनी के कंसर्न फॉर्म में उसके साइन है जिसमें लिखा था कि जो लोग दवा से मर रहे हैं उन लोगों को पता था कि दवा का क्या रिस्क है। हालांकि रॉड्रिक ने उन पेपर पर साइन नहीं किए थे। डुपिन रॉड्रिक को उसकी मदद करने के लिए बोलता है, बट रॉड्रिक डुपिन की मदद नहीं करता और इस बात से रूफस काफ़ी खुश होता है। Now present में रॉड्रिक डुपिन को अपनी फैमिली के बारे में बताता है कि उनकी मौत कैसे हुई। सो सबसे पहले अपने को पैरी को दिखाते हैं। सो एक दिन पैरी फ्रेडरिक और असर फैमिली के लॉयर पिम एक मीटिंग में होते हैं कुछ लॉयर के साथ, और इन लॉयर्स का मानना होता है कि कंपनी इलीगल तरीके से काम कर रही है और उनकी फैक्ट्री की वजह से ग्राउंड वाटर में जहर फैल रहा है। पर पिम बोलता है कि ये फैक्ट्रियाँ उनकी नहीं है, बट पेरी यहाँ कुछ ऐसा बोलता है कि लॉयर्स को इन पर शक हो जाता है और इस बात को लेकर बाद में फ्रेडरिक और पेरी में झगड़ा हो जाता है, जिसके बाद पेरी उसी बिल्डिंग में से एक में न्यूड पार्टी की प्लानिंग करता है और वहाँ के गार्ड्स को सीलिंग पर लगे स्प्रिंकलर्स को छत पर लगे पानी की टंकी से जोड़ने के लिए बोलता है। वहीं लेनोर अपने ग्रैंडपा और जूनो से मिलती है और यहाँ पर लेनोर जूनो से पूछती है कि वो अपने ग्रैंडपा से कैसे मिली। जूनो लेनोर को बताती है कि एक बार उसका एक्सीडेंट हो गया था जिसमें वो ऑलमोस्ट मर गई थी, पर लिगाडॉन दवा की वजह से उसकी जान बच गई थी। जूनो ने लिगाडॉन की 2000 मिलीग्राम का डोज ली थी और तब से जूनो हर रोज लिगाडॉन की सेम डोज ले रही है। इतनी बड़ी डोज से कोई भी इंसान जिंदा नहीं रह सकता, पर क्योंकि जूनो जिंदा थी और ठीक ठाक थी इसलिए रॉड्रिक ने उसे शादी कर अपने साथ रखा होता है ताकि वो लोगों को दिखा सके कि लीगोडॉन बिल्कुल सेफ है। अदर हैंड पेरी फ्रेडरिक के वाइफ मोरेला को अपनी पार्टी के लिए इन्वाइट करने आता है ताकि वो आगे चलकर फ्रेडरिक को ब्लैकमेल कर सके और पेरी मोरेला को एक सीक्रेट फ़ोन देता है। और रात में मोरेला पार्टी में पहुंचती है और वो देखती कि यहाँ सभी लोगों ने मास्क पहना होता है और यहाँ सभी लोग ओपन सेक्स कर रहे होते हैं और पेरी इन सारी चीज़ों को रिकॉर्ड कर रहा होता है। उसका प्लान होता है कि इन सारी वीडियो को बेचकर पैसे कमाना और पेरी मोरेला की वीडियो से फ्रेडरिक को ब्लैकमेल करना चाहता था। बट तभी पार्टी के बीच में वरना आती है और उसने स्कल मास्क पहना होता है और पेरी वरना का पीछा करते हुए एक बेडरूम में पहुंचता है जहाँ वरना पेरी को सेड्यूस करती है और फिर उसे पार्टी में ले जाती है। वहीं पार्टी में मोरेला कुछ अजीब चीज़ें नोटिस करती है, जैसे कि स्टाफ के मेंबर एक एक कर पार्टी से बाहर जाने लगते हैं। तभी वरना मोरेला के पीछे आकर उसे पार्टी से निकलने के लिए बोलती है, बट इससे पहले कि मोरेला कुछ समझ पाती स्प्रिंकल्स ऑन हो जाते हैं और टैंक में पानी की जगह एसिड भरा होता है, इसलिए यहाँ एसिड की बारिश होने लगती है, जिससे पार्टी में सारे लोगों की मौत हो जाती है और पैरी भी मारा जाता है। वरना पैरी के पास आती है और उसे अपना मास्क पहना देती है। कुछ टाइम बाद पुलिस वहाँ पहुँचती है, बट उससे पहले पिम अंदर पहुँचता है और पैरी के मुंह से मास्क निकाल लेता है। तभी पिम को मोरेला जिंदा मिलती है, बट वो काफ़ी जल चुकी होती है और फिर उसे हॉस्पिटल ले जाया जाता है। पिम रॉड्रिक और मैडलिन को बताता है कि एक्सीडेंट के ठीक पहले वहाँ से सारे वेटर बाहर चले गए थे, यानी उन सबको पहले से कुछ पता था और यह ज़रूर किसी की साजिश है। Then अपने को विक्टोरिन असर को दिखाते हैं जो एक डॉक्टर होती है और फॉर्चुनाटो के लिए रिसर्च का काम करती है। विक्टोरिन एक मशीन पर काम कर रही होती है जिससे हार्ट की कोई भी बीमारी को ठीक किया जा सके और इसका टेस्ट वो बंदरों पर कर रही होती है। रॉड्रिक चाहता था कि विक्टोरिन इस मशीन को जल्दी बना ले ताकि इसके बाद वो इसे इंसानों पर टेस्ट कर सके, बट विक्टोरिन की हार्ट की मशीन बंदरों पर काम नहीं करती और उनकी मौत होने लगती है। बट विक्टोरिन अपने डैड को खुश करने के लिए झूठी रिपोर्ट तैयार करती है। तभी उसे वरना मिलती है जो एक हार्ट की पेशेंट बनकर आई होती है और उसकी रिपोर्ट देखकर विक्टोरिन को लगता है कि वरना एक सही कैंडिडेट है उसके मशीन के ह्यूमन ट्रायल के लिए। बट इस बीच कमील को पता चलता है कि विक्टोरिन अपने हार्ट मशीन के ट्रायल के अंदर फेल हो रही है और इससे बंदर की मौत हो रही है, पर उसने ये बात सबसे छिपा कर रखी है और गलत रिपोर्ट तैयार की है। जिसका तो अपने को दिखाते हैं कि कमील अपने सेक्रेटरी टॉबी और पैप से सेक्स करती है, बट उन दोनों में आपस में प्यार हो जाता है और वो दोनों कमील को ये सब करने से मना कर देते हैं और कमील उन्हें जॉब से बाहर निकाल देती है। और फिर वो विक्टोरिन के लैब में पहुंचती है जब वरना गार्ड की जगह बैठी होती है और वरना कमील को अंदर जाने से मना करती है, बट कमील अंदर चली जाती है और उसे पता चलता है कि विक्टोरिन ने सारे बंदरों को एड्रेनलिन दे रखा है ताकि उनके दिलों में लगी हुई मशीन काम करती रहे और झूठी रिपोर्ट तैयार हो जाए। और फिर कमील अपने फ़ोन से सब कुछ रिकॉर्ड करने लगती है, बट तभी वहाँ वरना आ जाती है और बड़ी अजीब सी आवाज़ें निकालने लगती है जिसे देखकर कमील डर जाती है। Then अपने को दिखाते हैं कि सुबह जब डॉक्टर लैब में पहुंचते हैं तो वहाँ कमील की बॉडी पड़ी होती है और वहाँ एक बंदर बैठा होता है। कमील की मौत के बाद असर फैमिली को लगने लगता है कि कोई उन्हें मार रहा है और मिस्टर पिम रॉड्रिक और मेडलिन को बताता है कि जो सिक्योरिटी गार्ड वहाँ बैठी हुई थी वो वहाँ काम नहीं करती। दूसरी तरफ वरना आज एक रैंडम औरत बनकर टैमी असर के घर पर आती है टैमी अपने हस्बैंड को पसंद नहीं करती और वो उसके साथ केवल इसलिए होती है क्योंकि उसके सोशल मीडिया में 10 मिलियन फॉलोअर थे जिसका वो यूज़ करती थी। और टैमी रैंडम लड़कियों को बुलाकर उसे अपने हस्बैंड से सेक्स करवाती थी और उन्हें देखकर खुद को प्लेजर करती थी। पर टैमी को बिली और वरना के बीच में असली प्यार दिखने लगता है। अदर एंड मिस्टर पिम फ्रेडरिक को पैरी का फ़ोन देता है जो पैरी ने मोरेला को दिया था, और इस बात से फ्रेडरिक को मोरेला पर शक होने लगता है कि पैरी और मोरेला का चक्कर चल रहा था। और फिर मिस्टर पिम मैडलिन और रॉड्रिक को वरना की फ़ोटो भेजता है और उसे देखने के बाद मैडलिन एक पुरानी जगह पर पहुंचती है जहां उसके सामने एक दीवार थी और उस पर एक रेवन बनी हुई थी। तभी एक असली रेवन वहां आकर बैठ जाती है और वो मैडलिन को घूरने लगती है। वहीं रॉड्रिक एक बेसमेंट में जाकर एक दीवार को घूरने लगता है। Then अपने को दिखाते हैं कि लियो को पता चलता है कि उसने रात में नशे में अपने बॉयफ्रेंड के बिल्ली को मार दिया है, जिसके बाद लियो ये बात छिपाने के लिए एक पेट हाउस में पहुंचता है और सेम बिल्ली खरीदता है और इसकी ओनर होती है वरना। और जैसे ही लियो उस बिल्ली को घर लाता है उसके साथ अजीब चीजें होने लगती है। सबसे पहले वो उसे नाखून मारकर भाग जाती है और फिर रात में लियो को उसके पीलो के नीचे एक मरी हुई बिल्ली मिलती है। सो लियो वरना को उस बिल्ली को लेने के लिए अपने घर बुलाता है और उसे बोलता है कि वो बिल्ली दीवार के अंदर छिपी हुई है। तभी वो बिल्ली अचानक लियो पर अटैक करती है और लियो उसकी आंखें निकाल लेता है और लियो देखता है कि वरना की आंखें भी बाहर आ गई हैं, जिससे लियो बुरी तरह से डर जाता है और वो गुस्से में दीवार तोड़ने लगता है। और जब उसका बॉयफ्रेंड वापस आता है तब तक लियो ने पूरा घर तबाह कर दिया था और एक दीवार के अंदर उसे बिल्ली के साथ वरना दिखाई देती है और इसके बाद उसे वो बिल्ली बालकनी में दिखाई देती है और उसे मारने के चक्कर में लियो बिल्डिंग से नीचे गिर जाता है और उसकी मौत हो जाती है। सो एपिसोड 4 यहाँ से खत्म होता है। बाकी के 4 एपिसोड के बारे में अपन अगले वीडियो में बात करेंगे। सो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।